16 तारीख को ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के बीच में मुकाबला खेला जाएगा, सेमीफाइनल का दूसरा मुकाबला। लेकिन उससे पहले साउथ अफ्रीका के लिए एक बहुत ही ज़्यादा चिंताजनक बात सामने आ चुकी है। आपको बता दें कि जो साउथ अफ्रीका के कप्तान है temba bavuma, कल जब अफगानिस्तान के साथ मुकाबला हो रहा था साउथ अफ्रीका का, तो उसमें temba bavuma काफ़ी दर्द में नजर आए। जब वो मतलब कि रन्स भी ले रहे थे दौड़कर तो भी उनके पैरों में दर्द हो रहा था, जो फील्डिंग कर रहे थे तो भी हैमस्ट्रिंग में थोड़ा सा खिंचाव महसूस कर रहे थे। एक बार तो ऐसा आ गया था जब मैदान से वो बाहर चले गए थे, हालांकि बाद में वो मैदान पे वापसी उन्होंने करी थी, लेकिन काफ़ी ज़्यादा दर्द में दिख रहे थे। तो ऐसे में अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है कि हो सकता है कि सेमीफाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ साउथ अफ्रीका के कप्तान temba bavuma खेलते हुए नजर ना आए। ये चीज़ हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि temba bavuma ने ही ये चीज़ कही है। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि temba bavuma ने अपने स्टेटमेंट में क्या कुछ कहा है अपनी इंजरी को लेकर। मेरे पैर में काफ़ी दर्द है, अभी मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता कि ये चोट कितनी गंभीर है। मेरे पास फील्ड से बाहर रहने का विकल्प मौजूद था, लेकिन मैंने मैदान पर साथी खिलाड़ियों के साथ रहना अधिक पसंद किया। temba bavuma ने यहाँ पे बोला है कि उन्हें पता नहीं है कि ये चोट जो है वो कितनी गंभीर है। इसका मतलब साफ तौर पे यही होता है कि हो सकता है कि सेमीफाइनल में temba bavuma खेलते हुए नजर ना आए और उन्हें हो सकता है रिप्लेस करते हुए नजर आए रीजा हेंड्रिक्स। क्योंकि आपको बता दें कि जब बीच में temba bavuma का थोड़ा सा हेल्थ इशू था, उसके बाद से उन्हें रिप्लेस किया था रीजा हेंड्रिक्स ने। एक मुकाबले में 80 प्लस रन बनाए थे, दूसरे मुकाबले में उतना नहीं चल पाए थे, लेकिन रीजा हेंड्रिक्स इतने ज़्यादा क्लासी प्लेयर हैं, जब भी मौका उन्हें मिलता है तो मौके पे चौका वो ज़रूर लगाते हैं। तो ऐसे में एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अगर बावुमा नहीं खेलते तो उनकी जगह रीजा हेंड्रिक्स हमें सेमीफाइनल में ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे क्विंटन डिकॉक के साथ। हालांकि temba bavuma की परफॉर्मेंस की बात करें तो इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं रही इस वर्ल्ड कप में, हमेशा आते हैं और जल्दी आउट होकर चले जाते हैं। बहुत बार ऐसा भी होता है कि सबसे पहले विकेट जो होती है वो टेम्बा की ही गिरती है। तो यहाँ पे उनका फॉर्म भी थोड़ा सा चिंता का विषय है और अब हेल्थ भी चिंता का विषय बन चुका है। आपको कैसे लगी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ Toofan Sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।